आज मैं आपको बताऊंगा कि train में कौन-कौन सा आइटम्स है जो आप नहीं लेके जा सकते हो। अगर आप लेके गए और पकड़े जाते हो तो उसके लिए क्या आपको सज़ा मिलेगा वो भी बताऊंगा। देखिए, अभी बहुत सारे त्योहारों का सीज़न है, रेलवे में बहुत ज़्यादा भीड़ चल रहा है और रेलवे में जितने भी नियम हैं उसको बहुत सख्ती से आपको पालन करने की ज़रूरत है। रेलवे बहुत टाइट हो गया है, अगर कोई भी गलती किए तो जो है आप फेरा में पड़ सकते हैं, इसलिए सारे नियम को फॉलो कीजिए। तो अभी आईआरसीटीसी के मुताबिक अगर आप train में पटाखे ले आते हो या फिर कोई दूसरे ऐसे आइटम ले जाते हो जो कि रेलवे ने पूरा बैन करके रखा हुआ है, तो आप जो है बिल्कुल मुसीबत में पड़ जाइएगा और आपको भारी जुर्माना लग सकता है और जेल भी आपको यहाँ पर जाना पड़ सकता है। रेलवे के एक्ट 1989 के सेक्शन 67 के मुताबिक train में ख़तरनाक और अप्रिय सामान लेकर चलना बिल्कुल मना है और यह चीज़ जो है रेलवे एक्ट 1989 के सेक्शन 164 और 165 के अनुसार जो है बिल्कुल दंडनीय है। और अभी रेलवे बोर्ड ने आरपीएफ को बिल्कुल यह बोल दिया है कि जो लोग भी नियमों का उल्लंघन कर रहे हैं उनके खिलाफ जो है बिल्कुल सख्त कार्रवाई जो है होनी चाहिए। Diwali के समय देखा गया है कि train में बहुत ज़्यादा जो है भीड़ हो जाता है और बहुत सारे ऐसे यात्री होते हैं जो कि train में पटाखे लेके चलते हैं या फिर दूसरे ज्वलनशील पदार्थ जो होते हैं वो लेके चलते हैं। कुछ पटाखों के व्यापारी होते हैं वो भी जो है बड़े शहरों से छोटे शहरों या फिर छोटे शहरों से शहरों से बड़े शहरों में पटाखों का जो व्यापार करने के लिए बहुत सारा पटाखा जो है train में लेके चलते हैं, जो कि बिल्कुल दंडनीय अपराध है। इसके कारण जो है train में बहुत बड़ा हादसा भी हो सकता है, तो इससे बचने की ज़रूरत है। अभी आईआरसीटीसी ने जो है कहा भी है कि कोई भी यात्री यात्रा कर रहा है और आपको लगता है कि कोई आदमी जो है इस तरह के पटाखे वगैरह जो है लेके चल रहे हैं, तो आप जो है बिल्कुल सूचित कर सकते हैं। उसके लिए नंबर भी है, जैसे कि पहला नंबर है zero one one two three three zero three nine eight two, दूसरा नंबर है zero one one two three three zero three nine eight three. ये नंबर्स जो है अगर आपको लगता है कि आप यात्रा कर रहे हो, कोई यात्री पटाखा वगैरह लेके घूम रहा है, तो आपके जान को भी खतरा हो सकता है, इसलिए आप रेलवे को जो है इसका सूचना ज़रूर दीजिए ताकि उसके ऊपर में जो है कार्रवाई हो सके। पटाखों के अलावा कुछ और भी आइटम्स हैं जो कि train में ले जाना बिल्कुल मना है, वो बैन है, जैसे कि Gas cylinder, acid, petrol, kerosene, dye grass, leaves, thermic welding, सिगड़ी और स्टोव जो है, इस तरह के आइटम्स जो है train में लेके जाना बिल्कुल मना है। अगर आप ये सब सामान लेके चल रहे हो और अगर आप पकड़े जाते हो तब जो है रेलवे के एक्ट सेक्शन एक्ट के अनुसार जो है सेक्शन 164 के तहत जो है तीन साल का कैद हो सकता है या फिर एक हज़ार रुपये का जो है आपका जुर्माना हो सकता है या फिर आपको जेल और जुर्माना जो है दोनों हो सकता है। जबकि सेक्शन 165 जो है उसके तहत जो है पाँच सौ रुपये का जो है जुर्माना आपको यहाँ पर चुकाना पड़ सकता है। धन्यवाद।